AKTU का रिजल्ट कब आएगा? AKTU phase one phase two यानी कि फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर और थर्ड ईयर फोर्थ ईयर का रिजल्ट कब तक आएगा? बैक वाले जो सब्जेक्ट हैं उसमें क्रेडिट मिलता है कि नहीं? सीओपी रिजल्ट को लेकर भी इसमें इंपॉर्टेंट है, आपको बात करने वाले हैं, इंपॉर्टेंट अपडेट है सीओपी रिजल्ट को लेकर भी। और उसके अलावा ये इंपॉर्टेंट और स्पेशल वीडियो है फ्री वेबिनार। जी हाँ, हाई सैलरी जॉब को लेकर आपको फ्री वेबिनार को लेकर एक जो है स्पेशल ऑफर है, स्पेशल वीडियो है, तो वीडियो को ज़रूर वॉच करें। रिजल्ट को लेकर बात करेंगे, सीओपी रिजल्ट को लेकर, और जो बैक सब्जेक्ट है उसमें क्रेडिट मिलेगी कि नहीं। चलिए करते हैं स्टार्ट, क्या है पूरी अपडेट। बात करते हैं यहाँ पे देखिए, मैंने आपको कुछ दिन पहले बताया था इसमें क्या मेंशन है। कई सारे छात्र पूछ रहे हैं सर हमारा जो फर्स्ट ईयर का रिजल्ट है और फिर जो फाइनल ईयर जो रिजल्ट हो चुका है उसका कब आएगा। तो देखिए यहाँ पे मेंशन है कि अगर अप्रैल मई में आपकी कापियाँ जाँची तो उसके बाद ऑनलाइन मूल्यांकन में भी एक महीने का समय लग जाता है। जी हाँ, यानी कापियाँ अगर आपकी चेक हो जाती हैं अगर अप्रैल मई में, यानी जो अप्रैल अभी चल रहा है, ठीक है, अप्रैल मई में अगर आपकी कापियाँ चेक हो जाएंगी तो उसके बाद क्या होगा, तो एक महीना फिर अब समय लग जाएगा मूल्यांकन में। जी हाँ, एक महीने का समय आपका मूल्यांकन में लग जाएगा, तो इसके बाद ही परिणाम जारी हो सकेगा। तो जून जुलाई में ही संभव होगा। जी हाँ, जून जुलाई में ही आपका रिजल्ट आना संभव होगा। लेकिन ऐसे बच्चे जिनका जो है एग्ज़ाम अभी फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर का हो रहा है नियमितता, फाइनल ईयर के विद्यार्थियों को सेमेस्टर की परीक्षाएं कराकर जून में परिणाम जारी हो जाना चाहिए। यानी जून में जो फाइनल ईयर के बच्चे हैं उनका रिजल्ट आ जाना चाहिए। और ऐसे में न सिर्फ सत्र प्रभावित होगा बल्कि फाइनल ईयर विद्यार्थियों को प्रश्न में, यानी जून में फाइनल ईयर के रिजल्ट आने के चांसेस हैं। उसके अलावा जून के साथ साथ जो और जो स्टूडेंट हैं, यानी जो फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर का जो स्टूडेंट का कम से कम जून के बाद जुलाई ही में संभव होगा, उसके पहले आने के बहुत कम चांसेस हैं। तो इसलिए मान के यही चलिए कि आप लोगों को जो आप लोगों का जो रिजल्ट है वो जुलाई में आएगा। लेकिन जो थर्ड ईयर फोर्थ ईयर के रिजल्ट हैं, मेरे हिसाब से अगर आप लोग कापियाँ जांची जांच जांची गई, अभी स्टार्ट कर दिया कि ट्यूटर अभी तक उनको टीचर वगैरह नहीं मिल रहे थे, तो मान के चलिए आप लोगों का आप लोगों का जो रिजल्ट है लास्ट मई से लेके जून के बीच में आपका आ जा आ सकता है। अदरवाइज़ बहुत बड़ी समस्या हो जाएगी, क्योंकि आप लोगों को प्लेसमेंट और कई सारी चीज़ों में समस्या। तो यही अभी अपडेट है कि जून में फाइनल ईयर का और फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर का जुलाई में आने के चांसेस है। उसके अलावा ये देखिए सीओपी रिजल्ट को लेकर कई सारे छात्र कह रहे हैं सर अभी तक हमारा रिजल्ट नहीं, तो मैंने मैंने ट्वीट किया, आपको ट्विटर का लिंक मैं टेलीग्राम पर डाल दूंगा। ऑलरेडी हमारे डिस्क्रिप्शन में वीडियो के लिंक मिल जाएगा, वहाँ पे हमारा ट्विटर या फिर डायरेक्ट सर्च कर सकते हैं INFO Tech and Research, हमारा मिल जाएगा। एक ही अकाउंट, एक यूनिटी, एक ही टेलीग्राम से हमारा अकाउंट है। तो हमने क्या लिखा है कि अभी भी बहुत सारे छात्र ऐसे हैं जिनका सीओपी रिजल्ट अभी तक नहीं आया है और स्पेशल कैरियर का रिजल्ट भी अभी उन्हीं पर अपडेट नहीं हुआ, कृपया जल्द से जल्द रिजल्ट अपडेट करके डिग्री और मार्कशीट देने की कृपा करें। जी हाँ, तो आप लोगों को डिग्री मार्कशीट डिजी लॉकर से आ चुकी है, जिन छात्रों की नहीं आई परेशान ना होइए, आप लोगों की बाई पोस्ट या फिर कॉलेज के थ्रू भी आ सकती है, तो आप लोग कॉलेज में भी वहाँ पे पूछ सकते हैं। आप लोगों की डिग्री और मार्कशीट कॉलेज में भी कई सारे छात्रों की भेज दिया है के ने, जिनकी नहीं आई है तो जो ऑनलाइन कंप्लेंट फॉर्म उसको भर दीजिए। उसके बाद स्पैम वाला जो फोल्डर वहाँ पे चेक करिए, एक और आपको मेल आया होगा AKTU की तरफ से, अगर नहीं आया है तो हमने दोनों दो दो, दो लिंक टेलीग्राम पे डाल रखे हैं, पिन किया हुआ हमने, तो जाके पिन वाले पे क्लिक करके आपको दो दो लिंक मिल जाएगा, दोनों लिंक को फिलअप कर सकते हैं। वहाँ पर जो स्क्रीनशॉट अटैच करना है वो आपको एप्लीकेशन लिख के अटैच कर सकते हैं। हमने यहाँ पर सभी को टैग किया। उसके बाद और जो बच्चों के डाउट है जो स्पेशल, लेकिन उसके पहले ये जो आपको एक फ्री वेबिनार कराया जा रहा है वो स्पेशल है। तो फ्री वेबिनार आखिर किन छात्रों, कौन कौन से छात्र एलिजिबल हैं, कौन कौन से छात्र इसमें ज्वाइन हो सकते हैं, तो आप ये पहले वीडियो देख लीजिए। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हम बात करेंगे कि आपको कैसे हाई सैलरी पेड, यानी कि अगर बात करें twenty two twenty five lakh की जॉब्स कैसे लग सकती है। आप सभी लोग हाई स्कूल या फिर इंटर कम से कम कर ही चुके हैं और इंटर के बाद अगर आप first year, second year, third year या फिर B S C, B Tech, M C A जो भी कर रहे हैं तो उसके लिए आप सभी लोग एलिजिबल हैं। और अगर आप ट्वेल्थ कर चुके हैं और आखिर आपने इतनी सारी मेहनत की, उसका रीज़न क्या है कि हाई पेड जॉब हमें मिलना चाहिए, यानी कि आपको हाई सैलरी की जॉब मिलनी चाहिए। और अगर बात करें इंडिया में तो sixty to sixty five percent जो है स्टूडेंट या फिर sixty to sixty five percent युवा जिनको या तो अनएम्प्लॉयमेंट है या फिर उनकी ट्वेंटी थाउजेंड लेस देन की उनकी जॉब है। लेकिन जो एक परसेंट या फिर दो परसेंट अगर कहें IITians होते हैं या फिर जो बीटेक टॉपर होते हैं या फिर जो एन I Ts के स्टूडेंट होते हैं, केवल एक ही परसेंट से दो ही परसेंट उनकी जॉब लगती है, जो कि करोड़ों में उनका पैकेज होता है या फिर एबव ट्वेंटी लाख होता है। तो आखिर यहाँ पे यहाँ पे मैं आपको बताने वाला हूँ, एक फुल्ली वेबिनार होने वाला है जहाँ पे आपको सारी चीज़ें बताई जाएंगी कि कैसे आपको एक हाई पेड जॉब मिलेगी और वो भी उनके थ्रू जो IITians हैं। जी हाँ, IITians के थ्रू। यहाँ पे आपको कोई चार्ज नहीं देना है। और ऐसे IITians जो ऑलरेडी जिनका करोड़ों का पैकेज है, अगर यहाँ पे देखिए तीन IITians आपके सामने दिख, दिख रहे होंगे जिनकी यहाँ पे IITians की अगर बात करें, यहाँ पे फर्स्ट पे जिनकी A I R ninety three, यानी ऑल इंडिया में अगर बात करें रैंक इनकी नाइन्टी थ्री आई थी और नाइन्टी थ्री रैंक लाना कोई आसान काम नहीं होता। तो नाइन्टी थ्री रैंक ये आपको बताएंगे। और ऑलरेडी ये माइक्रोसॉफ्ट में इनकी जॉब लग चुकी थी जब आप पढ़ाई कर रहे थे ये, ठीक है। और भी इनके सारे कई कंपनीज हैं, क्रिकेट वगैरह में भी इनकी सारे कई सारे जगह पे इन्वॉल्व है, ठीक है। उसके अलावा जो दूसरे हैं यहाँ पे नरेश कुमार जी, कौन है, नीरज कुमार जी, सॉरी, ये इनकी, इनकी भी नाइनटीन नाइन्टी नाइन रैंक थी, IIT मद्रास से इन्होंने ये हैं। उसके अलावा शशांक जी हैं और इनकी अगर बात करें तो वन नाइनटीन यानी कि वन हंड्रेड नाइनटीन रैंक थी IIT बॉम्बे से। तो आपको IITians जो ऑलरेडी टॉपर्स हैं जिनका करोड़ रुपए का पैकेज उठा चुके हैं, यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे सारी चीज़ें मेंशन है। अगर किसी का इसरो में तो कोई सैमसंग में तो कोई जो है माइक्रोसॉफ्ट में जिनका करोड़ रुपए का पैकेज है ऑलरेडी, अगर आप इनके थ्रू सुनना चाहते हैं, और मेरे हिसाब से ऐसा कोई भी स्टूडेंट नहीं होगा जो ये चाहेगा कि जिनका बीस से पच्चीस, बीस से चौबीस लाख का पैकेज लगे और ऑलरेडी आपको फ्री में बताया जाएगा, कोई आपको पेड नहीं करना है, कोई आपको पेमेंट नहीं करना है, सिर्फ आपको एक फॉर्म भरना है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा। और अगर आपके पेरेंट्स को कोई डाउट है तो आप पेरेंट्स को भी इसमें ला सकते हैं, आपके पेरेंट्स भी इसमें बैठ सकते हैं, वो भी वेबिनार अटेंड कर सकते हैं। वेबिनार को अटेंड करने के लिए आपको कहीं भी जाने की ज़रूरत भी नहीं है, क्योंकि जो वेबिनार है आपको ऑनलाइन अटेंड कर सकते हैं फ्रॉम एनीवेयर। देख सकते हैं यहाँ पे सैटरडे संडे को कंडक्ट करवाया जाएगा, में होगा यानी कि तीन सेशन होगा, मॉर्निंग, इवनिंग और फिर उसके बाद एक जो है आफ्टरनून। तीनों स्लॉट में से कोई भी एक चूज कर सकते हैं जो भी आपको इजी लगे। और संडे को होगा तो ज़रूर आप रजिस्टर करिए, मोबाइल, लैपटॉप, डेस्कटॉप जो भी आप ज्वाइन कर सकते हैं, आपको लिंक डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा। याद रखिएगा सैटरडे, संडे और तीन स्लॉट में होगा, कोई भी स्लॉट ज्वाइन कर सकते हैं, कहीं से भी ज्वाइन कर सकते हैं, बिल्कुल फ्री है। और लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो डिस्क्रिप्शन में जाकर चेक करिए। और मैं आपको अपने टेलीग्राम वगैरह पे भी भेज दूंगा, तो टेलीग्राम पे भी आपको मिल जाएगा, वहाँ से आप जाकर रजिस्टर कर सकते हैं। हालांकि लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, ठीक है, वहीं से आपको मिल जाएगा।
आपने देख लिया होगा तो आप लोग उसको ज़रूर ज्वाइन कर सकते हैं। सैटरडे संडे किसी भी दिन आपको जो है ज्वाइन हो सकते हैं, आपको वहाँ से कॉल मैसेज आ जाके इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी टाइमिंग वगैरह की, तो ज़रूर ज्वाइन करिए, फ्री है, कोई चार्जेस आपका नहीं है। अगर आपको पसंद आएगा तभी आप जो है आ, उसको ज्वाइन कर सकते हैं, बाकी आपको कोई चार्जेस नहीं देना, ठीक है। अब यहाँ पे मिस्टर थर्टी थ्री आर क्या कह रहे हैं कि रिजल्ट कब आएगा बी फार्म फर्स्ट सेमेस्टर का। भाई आप लोगों का रिजल्ट जून के बाद ही आएगा, जुलाई में ही संभव, उसके पहले अभी अपडेट कोई नहीं, अपडेट आएगी तो आपको इन्फॉर्म करेंगे। उसके अलावा रॉक स्टार कह रहे हैं सर अगर कोई सब्जेक्ट में बैक लगती है तो एक भी क्रेडिट नहीं मिलता। जी हाँ, अगर आपकी सब्जेक्ट में बैक लग जाती तो एक भी क्रेडिट नहीं मिलता। अगर आपको उस सब्जेक्ट में पास हो जाते हैं तो आपका जितना क्रेडिट होता है तीन चार, वो पूरा क्रेडिट आपको मिल जाता है, ठीक है। विशु क्या कह रहे हैं कि तुमसे कुछ पूछा हो तो रिप्लाई नहीं करते, एस सी ओ पी दिया था अभी तक डिग्री नहीं आई है। तो भाई तुम मुझे तो पहली बात फोर्स नहीं कर सकते रिप्लाई देने के लिए, ठीक है। और तुम पहले अपना बॉडी लैंग्वेज अपनी सही करो, सुधारो, ठीक है। इस तरीके से बात नहीं करी जाती है और तुम्हें जूनियर सीनियर से बात करने का तरीका भी नहीं पता। दूसरी चीज़ ये है कि मैं हर वीडियो में आपको बताता हूँ, डिग्री मार्कशीट को लेकर कई सारे वीडियो में मैंने बता, बता रखा है, आप जाके उसको वॉच करिए। मैंने कहा कि ऑनलाइन कंप्लेन लिंक आप उसको फिलअप करो, अब उसके बाद भी नहीं आती है तो मैं बीसी थोड़ी ना हूँ कि मैं तुम्हारी डिग्री भेज दूँगा, ठीक है। अपनी कॉलेज में जाके पता करो, अप्लीकेशन दो, ज़्यादा इमरजेंसी तो यूनिवर्सिटी जा सकते हो, ठीक है। डिग्री बाकी कई सारे छात्रों की आ चुकी है, आ रही है, जिनकी नहीं है कॉलेज में भी पता कर सकते हैं। दिव्यांशु त्रिपाठी कह रहे हैं सी ओ पी का रिजल्ट अपडेट नहीं हुआ अभी तक, क्या करें? मैंने ट्वीट किया, उसको जाकर रिट्वीट करिए, ठीक है। डिविएशन वार्ड हो गए हैं तो आपका रिजल्ट भी अपडेट हो जाएगा, परेशान नहीं होइए। जो ऑनलाइन कंप्लेन वाला लिंक है उसको फिलअप कर दीजिए। Saumya Tripathi C O P result कब आएगा सर? दो हज़ार बाईस का गूगल फॉर्म भी फिल कर दिया, आप जाके ट्वीट करिए और जो रिजल्ट है वो जल्दी जल्द ही आएगा। अगर AKTU तक हमारा ट्विटर पहुंचता है तो रिट्वीट करना आप लोगों को, ठीक है। विवेक कह रहे हैं सर एम बी ए कोर्स की किसी स्टूडेंट के आंसर का बिल्कुल मैं ट्राई करूंगा। नंदन किशोर का सी ओ पी का रिजल्ट अभी तक नहीं है, मैंने ट्वीट कर दिया है, आठ मंथ हो गया, मान, मैं मानता हूँ। अगर आपने ऑनलाइन फॉर्म भर दिया है, जो दोनों वाला लिंक, दो दो लिंक दो दो फॉर्म भरना था, तो टेलीग्राम पे चेकआउट कर लीजिए। अगर नहीं भरा तो भर दीजिए, भर दिया तो वेट करिए, और जब हमने ट्वीट किया उसको रीट्वीट करिए ताकि जल्द से जल्द AKTU तक पहुँचे, उसको सुनवाई है, ठीक है। उसके अलावा यहाँ पे एक स्टूडेंट कह रहे हैं AKTU हमारे साथ लूडो खेल रहा भाई, अब जो भी खेल रहा बहरहाल AKTU भी इतना ज़्यादा आसान नहीं है, पंद्रह से बीस लाख कापियाँ जांचना बहुत बड़ी बात होती है, लेकिन फिर भी AKTU को इतना ज़्यादा ढील नहीं करना चाहिए, इतना ज़्यादा जो है डिले नहीं करना चाहिए। बाकी देखते हैं, आई होप जल्दी से ये पटरी लाइन पर आ जाए, ठीक है। विख्यात कह रहे हैं मैथ का teacher C S S D P M S copy, मैं मानता हूँ AKTU कॉपी बहुत गलत चेक होती है, AKTU को इस पर सुधार करने की ज़रूरत है। जिस बच्चे की जिस जो बच्चा साठ नंबर सत्तर नंबर लिखता है AKTU वाले उसको बीस नंबर पच्चीस नंबर दे के उसकी बैक लगा देते, तो ये तो सरासर अन्याय है, इंसाफ नाइंसाफ़ी है। और मैं बार बार कहता हूँ, जब आपने कॉपी गलत चेक की तो फिर आप बच्चे से अट्ठाईस सौ रुपये कैसे ले रहे हैं? अट्ठाईस सौ रुपये आप स्टूडेंट से नहीं ले रहे, बल्कि फ़ाइन तो आपको देना चाहिए। तो ये फीस अट्ठाईस सौ के बजाय आठ सौ से आठ पाँच सौ से आठ सौ होना चाहिए, एक हज़ार तक होना चाहिए, इससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए, एक हज़ार से बारह सौ रुपये, ठीक है।
बाकी आप लोग अगर कहेंगे तो हम इस पर आवाज़ उठाएंगे। I hope आप सभी लोगों के जो भी डाउट थे सारे, और हाँ ये वाली वीडियो ज़रूर देख लेना कि AKTU के जो एक स्टूडेंट थे उनको 26 नंबर दिया था, जबकि रीचेकिंग के उनके 36 हो गए, छाछठ हो गए। जी हाँ, 26 और छाछठ का फ़र्क समझ सकते हो, चालीस चालीस नंबर कम कर देता है। इस तरीके से कई सारे छात्रों की जो है काफ़ी कम होती है। जो आप जाके उसको वीडियो को वॉच कर लो, कल वाली वीडियो अभी अपलोड है, ठीक है। उसके अलावा जो भी सारे डाउट्स थे मैंने I hope cover कर दिया होगा। बैक वाले जो सब्जेक्ट उसमें क्रेडिट नहीं मिल दिया, क्रेडिट रूल को लेकर हमने कल परसों वीडियो बनाया, उसको जाके वॉच कर लीजिए। और कोई डाउट हो कमेंट करिए। फ्री वेबिनार जो है उसको ज़रूर ज्वाइन करिए, उसमें आपको बहुत बेनिफिट मिलेगा, क्योंकि आपका पैसा नहीं लगना है, घंटा दो घंटा की बात होती है, तो ज़रूर ज्वाइन करिए। आप लोग बताना रिस्पॉन्स कैसा रहा वेबिनार ज्वाइन करने के बाद। और वीडियो अच्छे लगे लाइक करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें, दोस्तों को भी शेयर।